हम पोस्ट मॉडरिनिजम या उतर आधनिक्तावाद की चर्चा करेंगे पोस्ट मॉडरिनिजम या उतर आधनिक्तावाद अपने आप में एक विचार धारा के सरणी में रखा जा सकता है या नहीं यह भी एक वाद्मिवाद का विसर हो सकता है लेकिन हम इसे एक विचार धारा के सरणी में इसलिए रखने हैं, क्योंकि यह एक तरीके के खास नजरिये का प्रत्रुत्यों करने वाली धारा की रूप में सामने आया है. यह एक ऐसी धारा के रूप के सामने आया है, जिसमें कि तमाम तरीके के जो मेटा नेरेटिब्स हैं, जो बड़ी-बड़ी विचार धाराएं हैं, उनका विरूद किया जाता है। पर हम यह कहें कि यह जो एक पुरी धारा है उत्र आधुनिक्तावाद की, उसके भीतर कुछ बुनियादी तत्वर ऐसे हैं, जिन्हें उसके मुख तत्वों के रूप मेरे खांकित किया जा सकता है। और अगर ऐसा है, तो वो बिंदू कौन-कौन से हैं, विप्रमुक्विसे कौन-कौन से हैं, और उत्तर आधुनिक्तावाद में किस तरीके की बातों के अध्यन पर जूर दिया जाता है। और इस अंदर में हम इसकी आलोचनाओं को भी समझने का प्रयास करेंगे। हमारा यह जो पूरा अध्यन है, उसमें निश्चत रूप से मैं उत्तर आधुनि अध्यादी पहलों पर जोर दूँगा, लेकिन जादा तर मैं मिशेल फूको और जैक्स टेरिडा के लिखन के आस पास जो प्रमुक तक तो उबर कर सामने आए हैं, उस पर बात करूँगा। उसके पहले मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि किस तरीके से जो पोस्ट हमारा यह जो सुरुवार्टी बिंदू है, जिससे समझने की जरूरत है, वह यह कि जो उत्तर आधुनिक्तावाद है, वह आधुनिक्तावाद के बड़े दावों का विरोध करता है, और इससे समझने के लिए आधुनिक्तावाद और इसके बड़े दावों को समझना यह प्रबोधन या enlightenment से जुड़े मुल्यों का विरोध करता है इसमें तर्क बुद्धी या reason के आधार पर मानों के जीवन लक्ष और एक आधर्स इस्तिति की परिकल्पना के जाती है यानि कि अगर हम बहुत संचेप में enlightenment को समझने की कोशिश करें तो उसमें इसी बात पर जोड़ दिया जाता है कि मनुस्य अपने तर्क बुद्धी का अपने reason का उपयोग करते हुए यह तैक कर सकता है कि सही क्या है और गलत क्या है और इस संदर में एक तरह की के मांग के जाती है और इस बात पर जोड़ दिया जाता है कि जो व्यक्ति है वह अपने आसपास के पुर्वग्रहों से अलग होकर विचार करें जो व्यक्ति है वह इस बात से प्रभावित होकर विचार ना करें कि समाज में किस तरीके की माननेताएं हैं या धर्म किस तरी और उसके आधार पर अपने रीजन के मार्ध्यम से सही या गलत का फैसला करें या इस बात का फैसला करें कि आगे उसे किस दिशा में आगे बढ़ना है अब हमने जिन विचारधाराओं को पढ़ा है उनमें यही सोच सामने आती है यानि कि इनलाइटिन्मिंट की जो प्रमु तरीके के अन्य विचारधाराओं पर भी बात कर सकते हैं उनके उधारणों को के मात्यम से समझ सकते हैं कि उनका क्या दावा था और जो उत्तर आधुनिक्ताबाद है वह किन बातों पर जोड़ देता है हमें यह याद रखने की जरूरत है यह सारी जो विचारधाराएं है वो एक तरीके के meta-narrative पर जोड देती हैं यानि कि मानो जीवन की एक सुरवात की परिकल्टना है उसमें मनुस्य के बारे में उसकी विसेस्थाओं के बारे में कुछ बातों की परिकल्टना की गई है और उसके बाद एक आदर्स इस्थिति की भी परिकल्टना है तो इस संदर में अगर हम उदारवाद पर विचार करें, तो उदारवाद में अगर मैं यह कह रहा हूं कि वह एक मेटा नेरेटिव प्रसुत करता है, तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थिया है कि उदारवाद में जह माना जाता है कि जो व्यक्ति है, उसके भीतर एक तरीके की तार्किता होती है, वह अपने लिए सही क्या है, गलत क्या है, इसके बारे में फैसला कर सकता है, और उस व्यक्ति को अपनी इस समझ के अनुसार काम करने का अधिकार होना जाहिए और इसे के आधार पर अगर आप याद करें कि हमारी जो पूरी चर्चा रही है उदारवाद की तो उसमें इस बिंदू पर जोड़ दिया गया है और कि व्यक्ति जो है वो रैक्सनल होता है और इसे लिए उसके पास पुछ बुनियादिस स्वतंतरताओं की कर पाएं तो राज्य और फिर सर्कार दगठन होता है लेकिन राज्य और सर्कार व्यक्ति की कुछ बुनियादिस स्वतंतरताओं में दखरंदाजी नहीं कर सकती है तो मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि उदारवाद की वीतर एक मेटा नेरेटिव है कि मनुस्य की विसस्ताइ क्या है और एक आखरी आदर्स इस्थिती आदर्स राज्य की इस्थिती क्या हो सकती है उसी तरीके से अगर हम मार्क्सवाद की बात करें तो मार्क्सवाद की भीतर यह माना जाता है कि जो व्यक्ति होते हैं वो आपस में समुदाएं के भीतर रहकर ही अपने जीवन के पज करता है जिसकी परिकलतना लिबरलिजम में की गई है तो उसके साथ पीवाया मान कर चला जाता है कि जब तक से नीजी संपत्ती की संस्था रहेगी तब तक व्यक्ति अपने स्वाभाविक सामुदाइक जीवन के और आगे नहीं बढ़ पाएगा और इसलिए अगर आप इस ब एक प्रतीत होता है कि इतिहास आगी की और एक यात्रा कर रही चीज़ है और आखिर का एक आदर्स इस्तिती आएगी जो कि कॉम्मिनिजम के रूप में होगी तो इसके भीतर भी एक मेटा नेरेटिव है, मेटा नेरेटिव का मतलब यह हुआ कि कहीं से इत्यास की शुरुआत हो रही है, उसके कुछ प्रमुक्वी से इस्ताइए हैं और आखिरकार अंत में जाकर एक आदर्स इस्तिति के प्राप्ति होगी. अब यहीं बात हम एनार्किजम की वितर भी देख सकते हैं, कि उसमें भी हमाना जाता है कि मनुष्य की प्रकृर्टि से जुड़ी हुए कुछ बनियादी तत्व हैं, मिसाल के तौर पर मनुष्य जो है वह स्वतंत्र पैदा हुआ है, मिसाल के तौर पर अगर मनुष्य को रा परिकल्पना की गई है, जब राजी की जो भुमिका है, वह काफी सिमित हो जाए, खत्म हो जाए, सिमित नहीं हो, खत्म हो जाए, राजी पूरी तरीके से खत्म हो जाए, और लोग जो हैं, वो कुछ तक जो associations होते हैं, सार्चार बनाकर अपना सार्सन चलाएं, मार्पसवा के विवनेर उपो के भीतर, कम से कम, जो राजी है, वह ऐसा नहीं है, जो लोगों के जीवन में ज़रूरत से जाद अधाल अधाल अजी कर सके, यानि कि लोगों के पास कुछ बुनियादी अधिकार होने के बात करी गई है, तो मैंने ये तीन उधारन आपके सामने रखें, कि जो मेता निरेटिव के बात है, जो महावरतांद के बात है, वो ऐसी बात है, जिसमें कि अमाना जाता है कि मनुष्य के लिए जो एक आधर्स इस्तिती है, उसके बारे में हर विचारदारा का दावा है, कि वह इस से प्रस्थित कर रही है, वह यहां तक कोंचने का रास्त सबसे सही है, अब जो उत्तर आधुनिक्तावाद है, उसकी जो प्रमुक विसेशता यही है, कि वह इन सतरेगे के मेता निरेटिव के संभावनाओं को नकारती है, और इसमें अगर हम मेता निरेटिव को नकारे जाने के बात करें, सिर्फ एक बार फिर से कि इसका मतलब क्य हुआ, उत्तर आधुनिक्तावाद के सुरुआत पर जाने से पहले, तो उसके हम बहुत ही संचेत में, इस रूप में समझ सकते हैं, कि जो उत्तर आधुनिक्तावाद है, उसका यह दावा है, कि मेता निरेटिव संभाव नहीं है, आगे हम इन बिन्दू पर और इस तार से वापस आएंगे, अभी मैं सिर्फ एक उधारन के द्वारा आपके सामने ही इस बात को रखड़ाओं हूं, आप इसे समझने के कोशिश करें, जैसे कि उधारवाद के भीतर यह दावा किया जाता है, कि जो व्यक्ति है वह तार्किक होता है, तो यह जो दावा है, जो उत्त आदुनिक्तावादी है, उनका यह कहना है कि व्यक्ति हमेशा उधारवादी नहीं होता है, हमेशा तार्किक नहीं होता है, रैसनल नहीं होता है, व्यक्ति कई बार इस तरीके से व्यवाद करता है, व्यक्ति करना मुश्किल हो जाता है उधारवाद के पैवानों के बीतर क कि आखिर वक्ते ऐसा व्यभाब क्यों कर रहा है और तो इनका ये खहना है, पोस्ट मॉडलिनिस्ट का, कि असन में हम कभी भी किसी चीज को पूरी तरीके सर्व्यक्त कर भी नहीं सकते हैं, मिसाल के तौर पर अगर ये जो मेरे पास एक डिवाइस है, अगर मैं ये कहता हूं क कि ये एक फोन है, तो मैं बहुत सारी चीजों को नहीं बतापा रहा हूं जो इसे जुड़ी हुई हैं तो जब मैं इस कीज़ को नहीं बता पारा हूं, इसमतलब मैं उनको उनके पेछा कर रहा हूं, उनको एक तरफ छोड़ दे रहा हूं हो। ठीक उसे तरीके से, अगर उ व्यक्तितार्टिक तरीके से व्यभार नहीं कर रहा है, तो उसे कई बार समाज में रहने के लिए अन्फिट मान लिया जाता है, यह मान लिया जाता है कि ऐसा व्यक्तितार्टिक तरीके से व्यभार नहीं है, तो यह एक तरीके का दमन हो जाता है, उसे तरीके से हम यह देख स पर जिस तरीके से आदर से इस्थिक अविस्टेशन करता है, वे सारी बाते अगर किसी व्यक्ति के सोच से मेल नहीं काती हैं, अगर कोई व्यक्ति उस सोच से इतिफाक नहीं रखता है, तो फिर उस मेटा नेरेटिव में उसे एक्स्क्लूजन, एक्स्प्लॉइटेशन और यहां पर वास्तम क्रामती हुई और समाजवाद की अस्ताफना के लक्ष के साथ संकारों ने काम करना सुरू किया, तो अगर हम उन पर ध्यान दे तो हमें पाएंगे कि असल में वहां पर बहुत आसानी से, जो लोग, quote unquote, communism के लक्ष से एक तरीके से सहमती नहीं रखते थे, उनके साथ दमन का वेभार किया गया, जो उत्तरादु निक्तावाद है, उसका यह करना है, यह जो विचारधाराय यह, जो मेता नेरेटिव्स हैं, असल में वे इसी तरीके के दमन का प्रत्नित करते हैं, क्योंकि उनका वर्णर एक तरफा होता है, क्योंकि वो एक किसी पहलू को सबसे महत्कुन पहलू बना देती हैं, और उसके बाद बाकि सारे पहलू के उपेक्षा कर देती हैं, तो इसके कारण से जिनमें वे पहलू, जिनके उपेक्षा की जाती है, वे ज़्यादा मजबूत रूप से हैं, उनका एक्स्क्लूजन हो जाता है, ऐसा दावा पोस्ट मॉर्डिनिस्ट करते ही। यह मैंने बहुत ही सवरल तरीके से आपको यह बताने की कोशिश की है कि क्यों आखिर मेटा निरेटिव की और संभावता उनके ना होने ना उसके ना हो पाने की बात उत्तर आधुनिक्तावाद में कही जाती है। अब इसके बाद अगर हम आगे बढ़ने और उत्तर आधुनिक्तावाद की उत्तपत्ती की बात करें तो हमें यह ज्यान रखना होगा कि जो उत्तर आधुनिक्तावाद है वो सीधे तौर तो सोशल साइंसेज में सुरू नहीं हुआ, किसी पोलिटिकल थियरिस्ट ने इसकी बल्किए उनसफ्टर के दसक के आज-पास यांकासर28 का दसक के आखड़ी वर्सों में इसका परयोग शुरू हुआ, आर्किटेक्ट्चुर में इसका परयोग शुरू हुआ, पारंबरे या अस्थानीय अस्तर्स की प्रिरिद रिष्टिकॉन के लिए इसका offs yourALLY. क्योंकि ज्यादा स्रयोसकर है, उसी का अनुसरन किया जाना चाहिए। लेकिन बहुत सारे ऐसे आर्केटिक्ट वरकर सामने आएं। इन्होंने अलग-अस्थानी अस्थार के जो तरीके थे उन प्रस्तुती के उनको वरियता दी जो पारंपरिक तरीके थे यानि जो कि एक तरीके से अवाइड हो गये थे उनकी तरफ को इध्यान नहीं दे रहा था उन पर उनने जोड़ दिया और इस तरीके से उनने यह कहा कि यह जो तरीका है चीजों को प्रसुत करने का, किसी चीज को बनाने का, जो की एक बनी-बनाई तरीके से या बनी-बनाई परराइन से अलग जा रहा है, वह पोस्ट मॉडनिस्ट है, और यद रिष्टकॉर्ण और अतितार कितावादी कारिवाद के खिलाफ विक्सित हुआ थ यह जो उत्तरातमिक का बाद है, वो इस बात को नहीं मानता है, फिर दीरे-दीरे-दीरे करके अन्य विश्व में भी इसका प्रसार हुआ, इसे जन संचार मादुमों के उभार से भी जुड़ा जाता है, जिसने हाइपर रियालिटी की इस्थिती पैदा की, लियोटार्ड इसे ग्रेंड नेरेटिव के विरोध की रुप में प्रस्तूत किया, जैसे मैंने आपको बोला कि जो ग्रेंड नेरेटिव से उनका यह दावा है कि एक महा वर्णन इस तरीके का है, जिसमें मानो जिवन के सभी पहल्यों को समेट सकते हैं, तो यहाँ पर लियोटार्ड और जो उनके जैसे दूसरे विद्वान थे, उन्होंने इसकी और संभाविता पर जोड़ दिया, उन्होंने किस तरीके से इस पहलू पर जोड़ दिया, इसके बारे में मैं पीछे को धारा में स्पस्क कर चुका हूँ, तो मुझे उमीद है कि उसे आप गुन्यादी रुप से समझ चुके होंगे कि क्यों जो ग्रेंड नेरेटर से वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वे मोटे तरफरम कर सकते हैं, कि सिर्फ एक आयाम को ही परस्तुत करते हैं, और बाद में फिर हम ये भी देख सकते हैं कि विप्यान के वर्णन में भी कई बार पोस्ट मॉडनिस प्रस के उसके बारे में हमने कुछ चीजे दर्ज की, तो यह कहा गया कि यह भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जब्यूब तक जब से आपने उसे और उसके बारे में कुछ लिखा, तब जो अंतरान होता है, और लिखने के बीच का उसमें चीजें बदल जाती हैं, तो आपको यह याद रखनी की जरूरत है कि यह matanellatives का विरोज सिर्फ इसलिए नहीं करते हैं, कि matanellatives एक तरीके से एक खास विचार-धारह का प्रतिर्थ्यत्यो करता है, यह इसलिए भी इसका विरोज करते हैं, क्योंकि इनका यह मानना है कि matanellatives हो ही नहीं सकते हैं, आप कभी भी यह दावार नहीं कर सकते हैं कि आप चाहे वो मनुस्य हों चाहे वो दुनिया के दूसरे पर यह घटनाए हों उसके सारी पहनों को आप समझ पा रहे हैं और उसको सामने रख पा रहे हैं इसके अस्थान पर होता कुछ और है कि जो सत्ना में लोग होते हैं या ज कुछ बातों को रखूंगा, मैं बहुत यह संचीत में इन पहलों पर बात करूँगा, और उसके बात जब हम और आगे जाएंगे, फुकों के मादम से इन चीज़ों पर बात करेंगे, तो एक बर फिर से मैं इन सारे पहलों पर वापस आओंगा, कुछ-कुछ बाते जो हैं, वो यहां पर पीछी की चर्चा में आ चुकी हैं, तो वहां पर फिर मैं बहुत विस्तार से यही जाओंगा. लेकिन मुझे यह उम्मीद है कि अभी तक मोटे तोर पर जो हम लोगों ने बात्चित किये हैं, उसमें आप यह बात समझ कर रखेंगे कि जो उत्तर आधुनित्तावाद हैं, वा आधुनित्तावाद की जो मेटा नेरेटिव प्रस्तुत करने की प्रविति हैं, उसका तीका विरोध करता है, और उस विरोध का आधार यही है, पहला आधार कि मेटा नेरेटिव प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है, दूसरा क्योंकि कभी भी हम सारे आयामों को प्रस्तुत नहीं कर सकते हैं, हम एक खास रिष्टिकोंड से किसी आयाम को प्रस्तुत करते हैं, दूसरी के जीवन के हो चाहे हो समाज के जीवन के हो उनका exclusive होता है तो यह दो आयाम है अब अगर हम कुछ बिंदूओं की बात करें विमर्स की केंद्रियता जो विसे वस्तु थीन्स हैं पोस्ट मोडनिसम के उसमें विमर्स की केंद्रियता के बात होती है खंडिक पहचान के बात होत मैं इन सारे पहलूओं पर आगे और रिस्तार में जाऊंगा खासतोर पिज्ञान और सत्ता यानि कि नौलेज और पावर के रिलेशनसिप को हम देखेंगे होको के रियाटिमूस में बुनियादी या फाउंडेशनल मास्टर नरेटिव का और स्विकरन इसके बादे मैं काफी अभी बाते कह चुका हूं अभी तर प्रस्तुति के विचार के समय अभी आऊंगा तो उपर के लिए तीन पहलू हैं उन पर हम जूर देने की कोशिश करेंगे यानि कि उस पर हम ज्यादा स्विक बाते को कहूंगा और आप प्लीज इस बात पर ध्यान रखेंगे कि इन सब कि विश्यों को फिर से घाराई से समझने की कोशिश करेंगे विमर्स की केंद्रियता का क्या मतलब है विमर्स की केंद्रियता का अर्थ या है कि जो एक खास तरीके से हम चीजों की प्रस्तुति को देखते हैं वो एक खास तरीके के डिस्कोर्स के निर्मान के रूप में हो कर दिया जाता है और वो फिर a kind of use of power की रूप में भी हो जाता है मिसाल के तौर पर अगर हम एक discourse बनाते हैं nationalism का मेधारन दे रहा हूं तो उस nationalism के discourse को बनाने में हम कुछ खास तरीके से उसे और करते हैं और उस modernism के हिसाफ से देखा जाए तो उस खास तरीके की अभिव्यक्ति में बहुत सारे पहलू जो होते हैं उनका exclusion हो जाता है राष्ट्रवाद के संदर में भी हमने इसकी चर्चा की थी मिसाल के तौर पर अगर हम यह कहते हैं कि हम एक देश हैं जो कि उर्दू को या संस्कृत को किसी एक भासा को अपनी राष्ट्र भासा मानता है तो चाहें कैसा भी देश हो वहां पर कुछ ऐसे लोग जरूर होंगे जिनका ऐसा मानने के कारण इस पूरा idea of nation उससे exclusion हो जाए तो यह एक जो चीज है कि वह हमेज़ा ही एक तक post-modernism का मानना है कि वह discourse की रूप में सामने आते रहता है अगर हम एक discourse देखें, language के आज पास जो एक विमर्स की अस्तिती होती है और उसमें जिस तरीके के विचार होते हैं उसमें भी यह संभाना होती है, कि यह जो discourse है, एक खास तरीके के विचारों का जा निर्मिती है और फिर उससे प्रभुत्यों शाली विचार के रुप में प्रस्तुत करने के जो गुरी कोशिश होती है, उसमें एक तरीके से सत्ता या सत्तिक अप्रियों को ground होता है. दूसरे अस्तर पर अगर हम खंडित पहचान की बात करें, तो खंडित पहचान का मतलब यहाँ पर यहाँ है कि सुनिश्चित रूप से किसी भी चीज को postmodernism यह मानता है कि हम एक पहचान के दारे में नहीं बान सकते हैं। हम यह कह सकते हैं कि जो भी पहचान किसी भी एक व्यक्ति को दी जाती है या किसी एक खास तरीके को परिहटना को दी जाती है, उसमें हासाल में दूसरे कई और दत्व होते हैं जिन पर ध्यान देनी की ज़ुरत होती है, लेकिन उन पर उस तरीके से ध्यान नहीं दिया जाता ह क्योंकि एक खास तरीके से ही चीजों को प्रसुट करनी के बारे में फैसला हो चुका होता है। अब इस संदर में बहुत सारे पोस्ट मॉर्डनिस्ट जो हैं वो पुरुष और इस्त्री की परचांद पर भी काफी गहराई से विचार करते हैं। और इस संदर्ग में जैसे हाल फिल हाल में अगरम जूडित बटलर के लेखन को लें तो उनका जो इस बात पर है और फुको की राइटिंग्स में भी इस तरीके के तक तुमिल से हैं कि जो इस्त्री और पुरुष का जो पूरा एक विभाजन है वह विज्ञान के आथार पर वह सही नहीं है क्योंकि जो हमारी आइडेंटिटी है वह असल में पूरी तरीके से पुरुष गुणों को प्रत्नित्य करने वाली नहीं माने जा सकती है कई बार उसमें इस्त्री से जुड़े हुए गुणों की प्रत्नित्य करने वाली भी नहीं माने जा सकती है तो और इ इस भी रूप में चीज को प्रस्तुत करते हैं, उस रूप में हमारी प्रस्तुती हम जैसे उसे देख रहे हैं, वो उस पर निलबर करते हैं. और ये पूरी तरीके से मुम्किन है कि दूसरा विव्यक्ति आया और वो उस चीज को बिलकुली अलग तरीके से देखें. अगर आ काफी हद तक मुम्किन है कि तीनों लोगों में से अलग-अलग तरीके के गुरूं की एक सूची सामने आये, यानि तीनों लोगों के द्वारा यह कहा जाया कि अलग-अलग इसमें प्रहुट है, तो यह जो एक representation की जो पूरी बात है, जिसमें कि यह claim किया जाता है, अलग-अ पूर्णिटी के साथ विचारदाराएं सामने आई हैं, उनके द्वारा कि वे वास्तों में हुमन नेचर की रियालिटी को अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वह claim पूर्णिजम के अनुसाद सही नहीं है, तो यह जो पहलू है, यह जो आयाम है, वो काफी महत पूर्णिजम के इस पूरी चर्चा में, दो और पहलू है, जैसे कि मैंने बुनियादी या कुछ फॉंडेशनल और मास्टर नेरेटिव का स्विकरण, तो फॉंडेशनल का मतलब यह हुआ कि, जैसे कि मैंने शुरुवार्ती में कहा कि उदारबाद या कहता है, कि हुमन ब जाता है कि मनुष्टर जो होते हैं, वह सक्ता या पावर के आरोपित के जाने की विरोधी होते हैं, तो यह भी फॉंडेशनल विचार्ट हो गया, तो इस तरीके के फॉंडेशनल विचारों का उतरादृताबाद में विरोध किया जाता है, और मास्टर नेरेटिव या जाता है, और ज्ञान और सक्ता के संबन्द पर भी काफी गहराई से विचार किया गया है, कि किस तरीके से जो नॉलेच है, वह पावर के रूप में सामने आती है, यानि कि जैसे जैसे हम नॉलेच को हासिल करते हैं, जासे हम पावर के अधीन उते जाते हैं, इस पहलु पर और हम आगे और घराई से विचार करेंगे अब यहां पर हमारा ध्रान मिशेल सुच्छेट मिशेल फुको और जैस डेरिडा के लेखन पर होगा और उसके बाद हम कुछ आलोचनाओं पर विचार करेंगी जो की पोस्ट मॉडनिजम के साथ चुड़ी गूई हैं मिशेल फुको काफी महत्रपूर लेखक हैं विच्वी सदापदी के दूजरे बागे विच्वी सदी के उतरार थिके और जैसे की जो स्क्रीन पर जो कस्वीरों से पता चल रहा है कि उन्हें सचारासी में के मृत्ती हो गए थी तो उन्होंने काफी गहडाई से इस बात का विच्वेशन किया कि कैसे जो अलग-अलग तरीके की आइडिलोजीज हैं या फिर जिस तरीके काई कि स्टैबलिस्ट आइडेंटिटी फॉर्मेशन हैं समाज में वह असल में व्यक्तियों के एक्स्वूर करने या उनके उपर पावर या सत्ता का उप्यूग करने का साधन बना हुआ है इस संदर्व में फुको की जो शक्ति की ओधार नहें वा काफी महत्पुन विचार की रुप में सामने आती है विसेल फुको ने रैडिकल रूप से शक्ति का उनर्शुत्री करन किया उनके अनुसार शक्ति दमनक अर्थातिया पहचान और व्यक्ति परक्ता का निर्मान करती है उन्होंने शक्ति की संकर्थना केशिका या कैपिलरी के रूप में कि इसका अर्थिया है कि जिस तरीके से केशिका या कैपिलरी जो है वो शरीर के हर भाग में पहली हुई है जिसे की रत का संचार हमारे शरी कि पुको की ओधारना तॉलकट परसंस और हन्ना आरेंट के विवरण की तरह ही है पार्संस और तॉलकट परसंस और हन्ना आरेंट ने इस बात पर जोड दिया था आप मिसाल कतर पर पार्संस ने जोर दिया था, कि विवस्ता में पैसे की तरह ही शक्ति का संचरन होता है, वहीं अरेंट शक्ति को कुछ करने के शक्ति की रूप में परिवासत करती है। बिल्कुल अलग अर्थ में है, शक्ति द्वारा उत्पन की जाने वाले पहचाने नाम देकर नियंत्रित करने के तरीके हैं। एक इस्तिती आती है, जिसमें की शक्ति हमें एक पहचान देती है। मिशाल के तोर पर हमें यह पहचान मिलता है कि हम हिंदुस्तान के नादरिक हैं। तो हुको का यह कहना है कि शक्ति जो है, वो इस अर्थ में उत्पादक है कि वो एक आइडेंटिटी का निर्मान कर रही है। लेकिन इसके साथ ही वो नियंत्रित करने वाली पहचान भी है। क्योंकि एक बार अगर आपके साथ यह पहचान जुड़ी आती है कि आप भारत के नागरिक हैं, या फिर आप पुरुस हैं, या फिर आप इस्ति हैं। तो ऐसी स्तिती में हम कह सकते हैं कि जो व्यक्ति है, वो एक खास तरीके से पहचान जुड़ी के शक्ती पताया है। क्योंकि उससी उम्मिर की जाएगी कि वो कुछ खास तरीके सही कामों को करेिं। कुछ अलग काम अगर वो करेगा तो वो सही नहीं होंगे, वो पुरुष और इस्त्री की पहचान के बारे में भी सही है, या कोई भी ऐसी पहचान जिसके बारे में हम बात करते हैं, उस संदर्मी ये चीजे सही हो सकती है, तो आगी कुछ और उदारनों सम इन चीजों को या कलापों का नतीजा है, और उनकी दिल्चस्पी इस बात में थी कि किस तरह आगनी समय में सरकार के व्यापक छित्र का उद्य हुआ, और कैसे मानो जीवन के सभी पहलू, उसके आत्म, उसका परिवार, उसकी संस्थाएं और शरीर, सभी सरकार के नियंत्रन के घिरे में आजाते हैं, उनके अनुसार व्यक्तियों की गति वीजियो पर नियंत्रन रखने के परिवर्तन के प्रवृत्ति के परणाम सुरूप राजी सामने आया, इसलिए यह नहीं मानते हैं कि राजी के होने पर है सरकार हो सकती है, उनका मानना है कि जीवन को संदचनाव में व्य आजुमिक व्यवर्त है और मद्रीयूग में इसका अस्ट्रतू नहीं था. फूको मानते हैं कि राजी इसी आजुमिक व्यवार की उपच है, याणि कि वो यह मानते हैं कि ए खास तरीक bizis हमार्रीत में देख रहे हैं, वह मद्रीयुक में नहीं थी, और अगर थी भी Cu ऋप प्रशासन का मूल आधार है यह समाजिक विवस्ता के द्यानिक विवहारों और दूसरे बहुत से पहलूं में सामने आता है और यह एक तरीके से समाज के बढ़ते होमोजनाइजेशन और और और्गनाइजेशन को दिखाता है अब यहां पर जो गवर्मेंटेलिटी है उसके बारे में यह बात समझ के रखने की जरूरत है कि यह इसमें जो सत्ता होती है वो किसी एक जगह पर केंद्रित नहीं होती है यानि कि जो आधरीक दौर है वह अलग-अलग समोहों में लोगों को बाट कर और शक्ति की कारिस अंचालन को दिखाता है अब हम इसमें यह नहीं क जो राजा होता था उसके हाटों में शक्ति केंद्रित होती लेकिन आधमी क दौर में अलग-अलग तरीके से चीजों को भिवाजित किया गया है और हर दायरे में थोड़ी बहुत शक्ति है और कोई भी ल्यक्ति चाहे वो प्रधान मंत्री हन क्यों ना हो किसी देश का या अमेरिका का राश्रपति क्यों नहों, उसके शक्ति की पाइरे से अलग हटकर किसी भी तरीके से शक्ति का प्रियोग नहीं कर सकता है। तो हम कही सारु अधार में उसे देख सकते हैं। कर सकता है तो नहीं कर सकता है प्रिंस्पल की जो शक्ति होती है वह कॉलेज की भीतर के संदचनाओं से तो सीमित ही ही है इसके साथ ही एक वाइस च्रांसलर होता है फिर वाइस चांसलर के उपर MHRD या मतलब Human Resource Development Ministry होती है, उसके उपर पूरी सरकार की सनरचना होती है, सरकार की उपर भी बहुत दूसरी सनरचना होती है, कहां पर ऐसा एक जगह है जापरण के वहीं पर पूरी शक्ति नहीं थे, तो हम वो पहचार नहीं सकते हैं. तो यही और हर जगह एक तरीकी का homogenization या समरूपी करण भी दिखता है, जो आधनिक दौर के शासन व्योस्ता है उसमें, यानि कि हर किसी को एक खास तरीकी के साची में ढालने की प्रवृति भी दिखती है. तो यह जो governmentality है, उसका अर्थ यही है कि अलग-अलग भागों में विभाजित करके शासन का संचालन करना और यहाँ आधनिक दौर की प्रवृति है, जिसमें कि तकनीक के मार्गम से इस तरीके से शासन को आगे बढ़ाया गया. अगर हम यहाँ से आगे बढ़ें और हम यह देखें कि कैसे governmentality और subject का निर्मान होता है, तो उसमें यह बात सामने आती है कि बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं, उसमें subject का निर्मान होता है, जिसे हम रोजमर्रा के जिंदगी में आम बातों के रूप में स्विकार कर लेते हैं, मसलिल पहचान पत्र पास्पोर्ट आदी, इनके द्वारा हम subject या अधीनता की इस्तिती में भी होते हैं और इनके द्वारा हम पर नजर रखे जाती है, इस अंदर में मैंने भारत के नागरिक होने का उधारण दिया था, पहचान पत्र पास्पोर्टों से हमें यह बत अगर मेडिसिन या चिकित्सा, मनोचिकित्सा, जीविज्ञान के तर्खों के हम बात करें तो इनके द्वारा भी subject के रूप में हमारे निर्माण होता है, कामूनी विवर्सों में भी इन विवर्सों के अधार पर हमारे पाचान के बारे में फैसला होता है, इस तरह subject के स्वास्थ हैं, सामानी हैं या पागल हैं, पुरुष हैं या महिला हैं, और फिर इसकी आधार पर जो कानूनी विवर्स होते हैं, उसमें हमारी पाचान का निर्माण के आयाता है, इसलिए गौर्मेंटेलिटी या जो प्रासासकियता प्रासयन्त है, वो सिर्फ संकुचित और तुमें सरकार तक ही सिमित नहीं होता, बल्कि यह बहुत से तर्को या विमर्सो द्वारा निर्मित होता है, गौर्मेंटेलिटी समानी करण या इन रॉर्मलाइजीसन के द्वारा भी काम करती हैं, इसी फुको का ताध्पर उस प्रक्रिया से है, जिसमें हर व्यक्तिक व्यक्ति को प्रभतुसाली मानत के अनुरूप बनने के लिए मजबूर किया जाता है और वो हम जीवन के कई सारे अस्टरों पर कई सारे व्यवारों में देख सकते हैं किस तरह के से व्यक्ति को प्रभतुसाली मानत के अनुरूप बनने के लिए मजबूर किया जाता है यानि सकते हैं कि यह जवाब आखिरकार एक निर्मित वर्गिकरण पर आधारित है. cultural х मरी पर बिस्तना मजबूत को अजनी परेड़े के लिए आपस भी नहीं है. अगर अगर मैं नहीं और थो वापस हो कि हम चाहे कोई भी पहचान अपने अभ्यक्त करें अगर आपसे पुछा जाये कि आप कौन है और आप या कहें कि आप एक लड़का है या आप एक लड़की है या आप हिंदूस्तानी है भारतिय है या कोई भी आप जवाब दे तो आप यह पाएंगे कि असल में यह जो गव करन किया गया है जो कुछ पाचान मेरमित ही गई है आप उसी चीज को सामने ला रही है और ऐसा करते हुए आप अपने वीतर के कई सारे अन्य पहलू को पीछे छोड़ रहे हैं तो कोई भी पाचान अपने आप में पुल नहीं है और वह आपको एक ही तरीके से या एक खास त पहचानों पर विचार करते हैं तो प्रशासित की जाने वाली पहचानों के संदर में जो एक पहचान का निर्मान होता है वे जो पहचाने होती है वो उस प्रक्रिया में सामने आ सकती है जिसके द्वारान का निर्मान होता है जब डॉक्टर, मनोग्यानिक और कानून हमें इस बारे में सच बताते हैं कि हम कौन हैं, तो ऐसा करके भी हमारी subjectivity का निर्माण करते हैं, लेकिन इसके साथ ही हम इनके द्वारा प्रयोग की जाने वाले शक्ति के अधीन हो जाते हैं, तो ये जो एक subjectivity का निर्माण है, वह हमेरी शक्ति के अधीन भी लेकर आता है, अगर ह तो को क्या कहना चाह रहे हैं, तो को ये कहना चाह रहे हैं कि किस तरीके से अलग-अलग के ऐसी चीज़े होती हैं, जिनसे हमारे सब्जेक्टिविटी के निर्मान होता है, और हमारे सब्जेक्टिविटी के निर्मान के कारण कई बार हम पुद को इंपावर भी महसूस करते ह विसाल के तोर पर अगर हमारे पास आधार कार्ड है तो हमारी बहुत सारी जो चीजे होती हैं, बहुत सारी जो हमारे काम होते हैं, वो आसानी से हो जाते हैं, तो इस कारण से हम एक असकर पर अपने आपको इंपावर महसुस कर सकते हैं, उसी तरीके से अगर हम कॉलेज में ज जबूत या शशक्त होने की भावना राती हैं, लेकिन भुको का कहना है कि अगर हम गहराई से सोचे तो हमें अपाएंगे कि असल में हम इनके अधीन आ गए हैं, और वही चीजें हमारी पूरी पहचान को निर्मित कर रही हैं, और उसमें कई बार ऐसी चीजें हो सकती हैं, ज में लिए पाचान तय कर देता है कि मैं एक लड़का हूँ, तो इसका मतलब यह भी होता है कि एक लड़के के रूपे मेरे साथ कई तरह की चीजें बाहर से खोग दी आती हैं, और मुझसे यह उम्मीद की जाती है कि मैं खास तरीके से विवहार करूँ, और अगर मैं ऐसा करता हूँ या नहीं कर पाता हूँ, अगर मैं तय मानकों के हिसाब से काम नहीं कर पाता हूँ, तो फिर मेरा एक्स्क्लूजन होता है, मैं मजाग का पादर बन सकता हूँ, मेरे साथ इंसा हो सकती है, तो ऐसे कई सारे पहलू हैं, बहुत सारी चीजों में, या दिकांस जो भी परचान, जो भी आइडेंटिटी हमारी निर्मित होती है, जो भी सब्जेक्टिविटी हमारे पास आती है, जो भी जवाव हम देते हैं इस सवाल का कि हम कौन है, वह असल में हमारे उपर शक्ति के प्रयोग के रूप में हैं, और इसे समझने की जरूरत है, और इसे ही सबस्ट करने की कोशिश फूको अपने जो आइडिया गौर्डमेंटलिटी उसके माध्यम से करते हैं। अब ज्ञान और शक्ति का सम्मंद ये पिछले विचारों को हैं और ज्यादा सपर्षका से सामने लाने की कोशिश है। फूको के विचारों में ज्यान और शक्ति है, शक्ति और ज्यान के संकर्पना का बहुती महत्वन अस्थान है। फूको सिर्फ यह नहीं कहना चाहते हैं कि ज्यान है शक्ति है, बलकि उनका कहना यह है कि ज्यान पहले से ही शक्ति संबंदों से निकलता है। कुछ लक्षियों को पुरा करने के लिए ज्यान उत्परनी किया जाता है और इसे हासिल किया जाता है। शक्ति को हासिल करना ज्यान का लक्षि है। फुको के अनुसाल ज्यान को रोपने की जगह शक्ति ज्यान का उत्पादन करती है। सबस्ता मनुस्यों के शरीर और स्रम को नियंत्रित करने की जवड़त से ज्वड़त से ग्यान का उभार हुआ है। वुकुन इतिहास के अपने अध्यान द्वारा या दिखाने की कोशिश की है, कि मनुष्य के शरीर को किसी कतनीक या शरीर का ज्ञान होने पर ही श्रम सक्ति में बदला जा सकता है. तो ये इस अर्थ में उनका ये कहना है कि जो ज्ञान होता है, जो ज्ञान की पूरी ओधारना होती है, वह मनुष्य के उपर शक्ति के प्रयोग की रूप में सामने आती है, अलांकि कई बार खुद मनुष्य को, मनुष्य जो है, उन्हें ऐसा लग सकता है, तो उनके पास शक्ति आ रही है. तक्नीक या ज्यान के शहायता से मनुष्यों के शरीर को संगठित और अधिन बनाने बनाकर उपयोगी भूमिकाव में ढालना मुम्किन हो पाया है. इसके अलावा या अधिनता एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग पर नहीं थुपी जाती है, या समाज के सभी पहलों की विसेस्ता बन गई. जैसे मैंने कहा कि अलग अलग जो समाज के तबके होते हैं, उन्हें कई मर्तबा, कई बार या एहसास हो सकता है कि वो एक ऐसे इस्तिती में हैं जहांपर कि उनके उपर जो शक्ति का प्रयोग है वो नहीं हो रहा है, बलकि वो शक्ति के प्रयोग करने वाले हैं. लेकिन अहकिकत यह है कि वे भी शक्ति के अधीन हैं और ये पूरे समाज में की विशेष्टा बन चुकी है और इस संदर में हमें याद रखने की ज़रुद्ध है कि हम किसी भी चीज के बारे में सोचें तो इस गहराई से सोचें कि वास्तों में या जो जिसे हम शक्ति का आएंगे कि असल में हम सभी या समाज की सभी आयां में वो अधीन है और जो ज्ग्यान है जो कि हमें कॉलेज से मिलता है अधिकल साइन्स से मिलता है या कहीं दूसरे तरीके से मिलता हुआ भी खत्ति के प्रयूपिरूबondere सामनी आता है ज्ग्यान के दवारा कि z cruising कर he तब भी ऐसा होता है। प्रतिरोज की संभावना भी मौजूद है। प्रतिरोज की संभावना भी मौजूद है। और तीसरे अस्तर पर जो सब्जेक्शन इसका अर्थे करता बनाना और अधीन होना इसके विविन रूपों के किलाब संभर्स को देख सकते हैं। इस तरह के संभर्स में यह पोशिश की जानी चाहिए कि राचे और गौर्मेंटेलिटी से जुड़ी पहचान और व्यक्तिक करण को नकार कर नई तरह की सब्जेक्टिवेटी कर निर्मान किया जाए। फुको यह मानते हैं कि हर अस्टर पर नए संभर्सों के साथ पुराने संभर्स में कायम रहते हैं। मोटे तौर पर फुको के द्वारा जो एक संभर्स की संभावना है उस पर कम बात होती है। लेकिन हमें यह ध्यान रटना है कि फुको के लेखन में जब ही बात सामने आती है, जहां भी शक्ति है वहाँ पर उसके खिलाफ प्रतिरोध के संभावना है और आलग अलग तरीके से उसके खिलाफ प्रतिरोध को हम देख सकते हैं. अब डेरिडा के विकंडन की विचार के बारे में हम एक समझ बनाने की कोशिश करते हैं. डेरिडा ने विकंडन या दिकंस्ट्रक्षन का विचार पस्तुत किया, इनके अनुसाद यथार्थ को सामने लाने की हर कोशिस ग्यान या सत्यक बोधबन नहीं करती हैं, यह सिर्फ अलग अलग प्रस्तुतियों को सामने लाती हैं। इनमें से कोई भी किसी अन्य की तुलना में ज्यादा अच्छा या ज्यादा सच्छा नहीं होता है। देल्डा भी अपने समय के मदमूर विद्वानों में से एक हैं। और 1930 से 2000 तक ये इस दुनिया में रहें। और जो डीकंस्ट्रक्शन का विचार हैं। वह उनके विचारों की एक जो बुनियादित तत्व हैं। उसको अब्जेक्ट करता है। इसमें वह मानते हैं कि जो पुल प्रस्तुति हैं वह संभौ नहीं है। और अगर हमें किसी भी चीज के खासर पर लेखन की पुपुल रुप से समझना हैं। तो हमें उसके बहुत तरह के अर्थों पर विचार करना होगा। क्योंकि किसी भी चीज के बहुत तरह के अर्थ हो सकते हैं। और सबसे महत्पून बात देरीडा यह बोलते हैं कि यह नहीं कहा जा सकता है कि लेखक की वास्तिक मंज़ा क्या थी और उस तक के भीतर किसी भी चीज़ का कुछ सुनिशिक अर्थ नहीं हो सकता है और समय बढ़ने के साथ उसके द्वैंपाय बढ़ते जाती है और इस लिहाँ से जो पाठक होता है वा डिकंस्टिक्ट करते हुए जो उसमें बाते हैं को सामने लाने की कोशिश कर सकता है तो इस अंदर में ही उन्होंने यह कहा था कि लेखक की मृत्यू हो चुकी है लेखक के मृत्यू को उनने गोश्ना की प्रमुख विशिष्टां कि यही है कि अगर व्यख्या को बढ़ावा दिया जाता है तो वह बहु सकती के प्रयोक में होता है वह भी एक तरीके की सोच को ही दिखाता है अब इसमें हम इनके विजारों की कम्यों को भी हम देख सकते हैं और हम डेरिडर से सुरुवात करते हैं और उसके बाद हम कुछ अन्य जो उतराधिता बात क्या रोचनाई हैं उस पर हम ज्यान देंगे एक तो यह बात है कि जो डेरिडर बोल रही है कि जो एक जो अपनी व्यातों को रखता है वह बहुत मजबूती से किसी चीज को लेकर सामने नहीं आता है तो उसके कई अर्थ हो सकते हैं तो अपने आपके खतरनाज विचार की रूप में सामने आता है क्योंकि इसके अधार पर एतिहासिक पुरूरताओं को सही ठाराने वाले गृंतों या व्याख्या को उतना ही ठीक माना जाएगा जितनी इसके निन्ना करने वाले गृंतों को और या एक वैचारिक अराजकता को बढ़ाता है क्योंकि हमें कहीं न कहीं किसी ग्रंट के एक अर्थ तक पहुँचना होगा निश्यत रूप से हमें उसके अलग-अलग तरीके के पहलों को देखना चाहिए और ये डेरिडा के डेकंस्ट्रक्शन के विचार का युगदान है लेकिन अगर हम देकंस्ट्रक्शन कोहीं एक पूरी सचाई मान के लिया कहें कि कोई एक अर्थ का निल्दारन अपने आपने सत्य का प्रतिने तो नहीं करता है तो ये फिर वही इस्तिति हो जाती है जिसका सामना को देरिडा को करना पड़ा देरिडा ने यह कहा एक समय पर कि लोग उनकी लेखन के अर्थ को सही तरह से नहीं समझ रहे हैं और जो वो कहना चाह रहे हैं वो बात नहीं है जो लोग उनके नाम पर कह रहे हैं तो ये एक तरीके से वही बात होगे जो देरिडा खुद कह रहे थे कि लेकर के मृट्ट्य हो चुकी है तो उनके जीवन काल में है उनके विचारों की अलग-अलग तरीके की व्याख्षान उन्हें सुरू हो गए और असल में अगर डेरेडा की इस आलोचना को हम ध्यान दे तो यही एक ऐसी बुनियादी आलोचना है जिसके आधार पर उत्तर आधनिक्तावाद की एक मजबूत आलोचना सामने आती है जो डेरेडा की भी आलोचना है और अन्य कई तरीके के लेखन में भी हम उसे देख सकते हैं अब कैसे कि जो इसकी सबसे प्रमुक आलोचना है डेड़ा के अलोचना के बाद जो पहली अलोचना है वह यह है कि उत्तर आगलिक्तावादी चिंतक के रूप में फुको ने मार्सवाद और मेटा नेरेटिव का विलोद किया, कई अन्य लेकों ने भी ऐसा किया लेकिन फुको और दूसरे कई अन्य लोगों ने खास तरीके की विचारधारा को पढ़ावा दिया यानि कि अगर मैं यह कहता हूँ कि कोई मेटा नेरेटिव नहीं है कोई मेटा नेरेटिव नहीं है, कोई मेटा नेरेटिव नहीं है तो मैं इस तरीके से इस बाद को रख रहा हूं कि जो मैं कह रहाँ वही मेटा औरानियरिटि अगर मैं यह रहा रहा हूं कि इक कोई भी चीज सच नहीं, बार बार इस बाद को इंकर सबसे बड़ा सच है. हमको अधार्वाद के बारे में तू यह उत्तरागंग्तावाद यह लग सकता है अर दाफियत तक सही भी लगता है कि वह इस तरीके अपनी विचारों को प्रसुत करते हैं मालू कि जोे वह कहरे हैं वही एक Quick किसी जिसकी कुछ बुनियादी विस्टाय हैं जिसके बारे में हमने पीछे बात करीं दूसरा फूको के लेखन में वहां शक्ति और ज्यान के संबंदु में विचार है वह एक पख्षिय लगता है क्योंकि बहुत साल लोग यह कर सकते हैं कि जो एक अस्तर का जो ज्यान होता है वो वास्तों में मुनस्य कुछषक्त बनाता है और इस बात से कोई फर्क ज्यादा पढ़ता नहीं है किसी विक्ति के जीवन में कि अगर वह करता है कि मैं भार से नागरिक हूँ और उसके उसकारण से वो कुछ खास तरीके के शक्तियों के अधीन हो जाता है तो उससे उसकी जीवन पर नाकरात्मत प्रभाव नहीं पढ़ता है बलकि सकरात्मत प्रभाव भी पढ़ता है वह अपनी जीवन को ज़्यादा सही दिशा में आगे बढ़ा कर ले जा पाता है तो हमेशा ही ऐसा दर्शाना की व्यक्ति जब शक्तिक अधीन है तो उसके पास और कोई दिकलक नहीं हो पाता है और वह शक्तिक अनुसार ही काफी संचालित होने के लिए मजबूर होता है काफी यह तक एक पक्षी विचार के रुप में सामने आता है विकलको के दिशा में के बारे में उस पस्टोप से फुको कुछ नहीं बताते हैं डेरिडा के लेखन में भी एक विब्रह्म की स्तिती से दिखती है जो क्योंकि आलोचना प्रस्तुत की उसमें सामने आती है मैंने अभी यह आपको बताया कि किस तरीके से जो भुकों हैं उनके लेखन में हम यह देख सकते हैं कि वह कुछ अस्तरों पर अपनी बातों को रखते हैं मिसाल के तौपर वो कहते हैं कि जहां भी पावर है वहां पर उसके रिजिस्टेंस के संभावना है लेकिन बहुत खुलकर विकल्पों के बारे में साफ तौपर नहीं बताते हैं और बहुत इतियास कारों यह मानते हैं कि फुकों के बारे में खास तौपर कि उन्होंने इतियास के सामगरे के अविद्धुता पोर्न या अध्वन समझ के बगार ही इसका उप्लियों किया और बहुत सारी गुम्जाइस से थी इतिहास के इंसाम अगरी को समझने की, लेकिन उनके लेकर में सामने नहीं आती है। नारिवादियों ने उनके विबरण को सिर्फ पुरुस अंभोत और समित या केंद्रित होने के लिए आलोचना की खुको की, जो प्रमुक उतरावनिक्तावादी है तो यह भी एक प्रमुक आलोचना है, हालांकि कई सारी नारिवादियों ने इसमें सुधार करने का प्रयास क और बहुत तरह के जो नारिवादी चिंतन है, उसमें हम उतरावनिक्तावाद का विरोद देख सकते हैं. माक्सवाद ने भी इस रूप से उतरावनिक्तावाद को एक गहरी चुनौती देने की कोशिश ती है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि माक्सवादियों में यह बात सामन कि जिस रूप में फूको आलोचना परस्तुत कर रहे हैं, वहां आलोचना के अस्तर पर सही लग सकता है, लेकिन यह काफी हक तक हमें विकल्प हींता कि इस तिकी में लातर भी छोड़ देता है, क्योंकि यह समझना एक बात है कि हम पावर के अधीन है, लेकिन क्या इसके का पर फूपू या उतरादम का वाधिया हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन विल बार बार जिस तरीके से मापसवाद पर हमला करते हैं, दूसरे मेटानेलेटिफ पर हमला करते हैं, उससे ऐसा लगता है कि हम हरी एक चीज को एक रिलेटिव सिचुएशन में आकर देख सकते हैं, पा एक आलोचना है, और वो काफी घरी आलोचना के रूप के सामने आती है, कि बहुत सारे मौकों पर मेटा नेरेटिफ के आलोचना करते हुए, जो पोस्ट मॉडरिनिजम या उतरादनिक्तावाद है, वो एक ऐसी इस्तिती में सामने ला देता है हमें, जहां पर बहुत पुल कर साफ तोर पर विकल्प दिखाई नहीं देता है, और वो जो एक पोस्ट मॉडरिनिजम के स्थिती है, कि इसके कारण से लोग इसकी काफी तीखी आलोचना करते हैं, क्योंकि या एक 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 जस्टिफिकेशन के रूप में सामने आ जाता है, हर तरीके की परिवर्तनकारी राजनेती की आलोचना के संदर में, और तो इस लिहाज से भी इसकी काफी आलोचना की जाते रही है, लेकिन हमें यह याद रखने की आवश्यक्ता है, कि जो पोस्ट मॉडरिनिजम एक विचार है, और जैसे मैंने काहा कि अब मुझे रूप से विचार धाराओं की आलोच में प्रस्तुत करता है, इसमें कुछ बुनियादी विसस्ताएं हैं, जिसे कि हम बिलकुल साफ तौर पर इंग्रित कर सकते हैं, और जैसे मैंने पहले कहा कि यह एक ऐसे विचार धारा के रूप में सामने आता है, जो मेटा नेरेटिब से विचार धारा का विरोट करती है, और इसकी जो प्रमुक आलोचनाएं हैं, उसे भी हमने देखा, लेकिन हमें यह याद रखने की जरूरत है, जो यह पूरा वर्णन है, यह पुरी धारा है, उसने काफी हर्टक जो एक सप्रिस्ट आइडेंटिटीज थी, जो की मेटा नेरेटिब के भीकर दबी हुई थी, उन्हें सामने आने का मौका दिया, जो बातें अकसर इस लिहाँ से दबा दी जाती थी, कि एक गुड़ सोसाइटी की अस्थापना के लिए, या प्रांती के लक्ष को कुरा करने के लिए, इन चीजों की उपेक्षा की जा सकती है, उसे प्रश्नांकित करने का मौका सारे समुहों के लिए, बहुत सारे दमित पहचानों के लिए, सप्रिस्ट आइडेंटिटीज के लिए, एक मुक्तिकारी विचारभारा के रूप में भी सामने आई दो.